प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आप और नेवर मिस अनादर अपडेट अमरीका की प्राइवेट स्पेस कंपनी स्पेस एक्स ने बुद्वार तड़के अपने फॉलकन हैवी रॉकेट की काम्याब लॉंचिंग कर दी है कंपनी का दावा है कि यह अभी इस्तेमाल हो रहे सबसे पावरफुल रॉकेट डेल्टा फॉर हैवी से दो गुनाव वजन ले जा सकता है फॉलकन हैवी से आने वाले वक्त में लोगों को चांद और मंगल पर भीजा जा सकता है फिलाल इसमें फ्यूचर का स्पेश सूट पहने एक बुदला और कम्पनी के मालिक एलन मस्क की चेरी रेड कलर के सला कार भीजी गई है लॉंचिंग के तीन मिनट के अंदर रॉकेट के दो तरहे के बुष्टर उसमें अलग हो गए कैलिफोनिया के हाव थोर्न हेट क्वाटर से लाइव स्ट्रीमिंग के जरिये फॉलकन हेवी रॉकेट लॉंच का लाइव टेली काश देखा गया इस खास नजारे को देखने के लिए स्पेस सेंटर से करीब 8 किलोमेटर दूर कोकोआ बीच के पास कैम्प गराउंड भी तयार किया गया था जहां 2000 से ज़्यादा लोगों ने इसे देखा इससे पहले सेंटर फाइव रॉकेट खासा पावरफुल था लेकिन वह अब इस्तेमाल नहीं होता उसमें 140 चन वजन ले जाने की ताकत थी नासा ने इसी से चांग पर खोज के लिए कई मिशन भीजे थे इसकाई लैब भी इसी से लॉंच की गई थी दरसल स्पेस में किसी सेटलाइट को भीजने के लिए रॉकेट का इस्तेमाल किया जाता है किसी प्रोग्राम की लागत का बड़ा हिस्सा रॉकेट पर ही खर्च होता है स्पेस X लंबे वक्त से ऐसे रॉकेट का प्रयोग कर रही थी जिसे एक से जादा बार इस्तेमाल किया जा सके अब यह प्रयोग सफल हो चुका है